हेलो फ्रेंड्स, वेलकम इलो गुरूज चैनल, मैं जितन्र पमार सिंग, आज हम बात करने वाले बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक के बारे में, दोस्तो, चाइनिज एप्स बैंड इन इंडिया, दोस्तो, भारत में अब चाइनिज एप्स जो भी है, बैंड किया जा चुके ह और अगर आप इन अप्लिकेशन को रखते हैं, तो इसका सजा का भी प्रोधान दिया गया है, आप इसको नहीं रख सकते हैं, क्यांकि ये अब इलीगल हो चुका है, दोस्तो, इसके अंतरगत वीचैट है, यूसी ब्राउजर है, टिक टॉक है, इस तरह के बहुत सारे ऐसे अप्लिकेशन हैं, जो हमारे देश में लगभग 100 करोड लोग यूज़ करते हैं, दोस्तो, इसके अंतरगत 59 अप्लिकेशन का लिश्ट दिया गया है, उसमें से कोई भी अप्लिकेशन अगर आपके मोबाईल में हैं, तो आप अनिस्टल कर दें, बहुत दिनों से मांग चल कर जा रहा था, और चाइनिज प्रोडक्ट को बैन करने का मांग चल रहा था, तो वहीं कहीं चाइनिज अप्लिकेशन का भी बैन करने का मांग चल रहा था, तो भाज सरकार ने ये सेकुरिटी को देखते हुए, खास तोर सेकुरिटी को देखते हुए, इन सभी अप्लिके अगर आप इस लिष्ट में से कोई भी अगर आपके मुवाइल में है ता आप इसको तुरंत अनिस्टल कर दीजिए क्योंकि यह बैन हो चुका है और यह आप गयर कानूनी माना जाएगा अगर आपके मुवाइल में है टोटल 59 अप्लिकेशन जो है यह आप देख सकते हैं इसके अंदर गर टिक टॉक है टिक टॉक खास तोर से एक ही अप्लिकेशन मानेजी अग्जामपल के लिए टिक टॉक हमारे देश में लगभग 10 करोड से जादा यूजर टिक टॉक को सिर्फ यूज करते हैं आप समझ सकते हैं कि भाद सरकार ने सेक्रोटी को देखते हुए इन सभी अप्लिकेशन को बैन कर दिया है कहा गया है कि इन सब अप्लिकेशन से चाइनीज इन सब अप्लिकेशन को देखते हैं और इससे जो इन्फरमेशन होता है इन्फरमेशन को कलेक्शन करते हैं और वह जैसे इन सभी application को ban किया जा चुका है ठीक है दोस्तों अगर आपको कोई doubt है तो आप comment section में comment कर सकते हैं अगर आपको ban किया हुआ अगर सरकार का decision अच्छा लगता है तो आप comment section में बताइए कि आपको इस ban पर क्या आपके सहमती है या नहीं है अगर आपको कोई doubt है तो आप comment section में comment कर दे thanks for watching video